आप देख रहे हैं भारत का तेजी से बढ़ता हुए न्यूज चैनल पुलिस की अवाज सबसे सटीक सबसे पहले सबसे बड़ी ख़बर देखने के लिए हमारे चैनल पुलिस की अवाज को सस्क्राइब एवं शेयर एवं लाइप और साथ में बैल आइकन दवाने ना भूले जिससे की आपको नई न्यूज का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा तो चलिए अव रुक करते हैं ख़बरों की तरब हम आपको दखाएंगे आप से सीधी आप से जुड़ी हुई ख़बर जिसका तालुका सीधा आप से और जुड़े रहे हमारे साथ दखाएंगे हम कि आज के बुलेटें में क्या है खास प्रशासन की चलती लापर वही से श्रधालुकी हुई मौत गोवर्दन थाना के अंतरगत मामला आई और गाओं का है जहां नदबई राजस्थान से गोवर्दन परिक्रमा के लिए आए एक दरजन युवक जो की आपस में मित्र बताई जा रहे हैं परिक्रमा के दौरान वह कुण में सनान करने के लिए गए वहाँ पैर फिसलने के कारण दो श्रधालुकुण में डूब गए जिसमें से एक युवक राम नामग कों चिकित्सकों की सूजबूज के कारण प्राथमिक उपचार के दौरान मतुरा जिला अस्पताल में रिफर कर दिया तथा वही दूसरे की मौत हो गई मृत का नाम नरेश पुत्र जगदीश बताया जा रहा है दोनों ही युवक नदबाई राजस्थान के मगर गौट देने वाली बात यह रही जिस कुण में युवकों की मौत की खबर मिली वे कुंद ब्रिज फाउंडेशन के द्वारा बनाया गया ह तथा उसकुण में चौकीदार की तैनाती भी है मेले के दौरान प्रशासन के कर्मचारेयों की मौझूदगी में युवक की हुई थी मौत उनके चारों और बाउंडरी वॉल है तथा कुण में प्रवेश के लिए मातर एक ही गेट है जो की मेले के दौरान बंद किया गया तो यह श्रद्धालुकुन के अंदर पुलिस की मौजूदगी के बावजूद कैसे अंदर गई यहां पर प्रशासन के उपर प्रशन खड़ा करने वाली बातें सामने आ रही है यहां एक जाच का विश्य है क्या अधिकारी इस मामले की जाच करवाएंगे या फिर यह मामला ठंडे बस्ते में डाल दिया जाएगा यहां देखना बाकी है बाकी एक जो दूसरा उसका साथी था उसकी डूबने के कारण बहुत होगी जो ब्रितवस्ता में अलाया गया था फिर भी हमने उसका पूरा रिससिटेशन करके प्रेखा उसमें नहें तो इसको फिर हमने पोश्टमार्टमाउस के लिए बिच्वाट के रहे यह यह नदव सालोमर नर्वेग राउंका है और दूसरा नरेश